साथियों, अजब हम राष्ट्रिय मंचों से राष्ट निर्माण में जन जातिय समाज के योगदान की चर्चा करते हैं तो कुछ लोगों को जड़ा हैरानी होती है एसे लोगों को विश्वास ही नहीं होता कि जन जातिय समाज का भारत की संस्कृति को मजबूत करने में कितना बड़ा योगदान रहा है इसकी वज़े ये है कि जन जातिय समाज के योगदान के बारे में या तो देश को बताया ही नहीं गया अंधरे में रखने की बरपुर कोशिश की गई और अगर बताया भी गया तो बहुती सीमित दाइरे में जानकारी दी गई ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि आजादी के बाद दसकों तक जिनोंने देश में सरकार चलाई उन्होंने अपनी स्वार्द भरी राजनीती को ही प्रात्विक्ता दी देश की आबादी का करीब करीब 10% होने के बावजुद दसकों तक जन जातिय समाच को उनकी संस्कृति उनके सामर्त को पुरी तरह नजर अंदाज कर दिया गया आदिवाचियों का दुख उनकी तकलीप बच्चों की सिख्षा आदिवाचियों का स्वास उन लोगों के लिए कोई माइने नहीं रखता था साथियों बारत की संस्कृतिक यात्रा में जन जातिय समाच का योगदान अटूट रहा है आप ही बताईए जन जातिय समाच के योगदान के बिना क्या प्रबू राम के जीवन में सफलताओं की कलपना की जा सकती है बिलकुल नहीं बनवाचियों के साथ बिताए समय ने एगनाज कुमार को मर्यादा पुरसोतम राम बनाने में अहम योगदान दिया है बनवास के उसी कालखन में प्रबू राम ने बनवासी समाच की परंपरा रिती रिवाच रहन सहन के तौर तरीके जीवन के हर पहलू से प्रेरना पाई थी